बोलिवुड की मूवी एक और आ रही है मार्किट में है, नाम है सेम बाहदर, टीजर आ चुका है, मैंने देख लिया है तो आप लोगों को मैं बताता हूँ के टीजर केसा है, सेम बाहदर, सेम बाहदर वो नाम जो लोगों को पता होना चाहिए, यह फिलम उस शक्स के जीवन के बारे में है जिन्होंने 1971 के इंडिया और पाकिस्तान के वार में इंडियन आर्मी को लीड किया था वो उस वक्त इंडियन आर्मी के फील्ड मार्शल थे और नो डाउट वो जंग इंडिया ने जीती थी इवन वर्ड वर्ड टू के दोरान भी उसने अपने शरीर में नो ग पूस बंस आ गए थे और जो विकी कोशल का लुक है यार कमाल का लुक है बहुत विकी कोशल की वो आंखें वो लुक्स और मूचें वगेरा वगेरा लेकिन जो चलने का स्टाइल है वो भी अलग है बोलने का स्टाइल और जो पूरा फिजीकल एक्टिवटी है वो आप नोट याद आया जैसे डायलॉग इस टीजर में सुनाई दे रहे हैं और मुझे पूरा यकीन है ऐसे डायलॉग सारी मूवी में ही ऐसे डायलॉग होंगे तो थेटर में तालियां तो बजानी ही पड़ेंगी अगर आपने विकी कोशिल की वो उड़ी मूवी देखी हो तो उड़ी सर्जीकल स्ट्राइक तो आपको ये लगेगा कही ना कही उड़ी रिलीज होने के बाद बॉक्स आफिस में जैसा माहौल था रिपीट जरूर होगा ऐसे पूरे टीजर में हम फात्मा सनाशेक और सान्या मलोतरा को को भी देख सकते हैं इन प्रोमिनेंट रोल जो अगेन की मूवी राजी और वो फिलम्स लोगों ने पसंद भी की थी बट अभी फिलाल ये दिक्कत है मूवी आ रही है एक डिसंबर को और उसी दिन एक डिसंबर को एनिमल मूवी भी आ रही है तो परसनली मैं तो दोनों मूवीज के लिए एकसाइटेड हूँ तो साला ये मुझ परसनली पसंद नहीं आया तो एनिवेज आप लोग मुझे बताओ कि आप पहले कौन सी मूवी देखोगे सेम बहादर या एनिमल तो कमेंट में जरूर बताना लाइक करना सब्सक्राइब करना तो मिलते हैं अगली वीडियो में